तो सबसे पहले तो यार Ajay here from tech school. जो एक चीज़ यार यश भाई के चैनल के बारे में मेरे को काफ़ी अच्छी लगती है ना, वो है भाई क्वालिटी। चाहे कंटेंट क्वालिटी हो चाहे वीडियो क्वालिटी हो, मतलब किसी चीज़ में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होता। तो इसीलिए भाई चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। एंड यार चैनल ये काफ़ी बड़ा होने वाला है तो मस्ट सब्सक्राइब द चैनल। और टाइम लगेगा तो यार मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो यार ये वाला वीडियो होने वाला है IIT Hyderabad के ऊपर। जैसे यार यश ने मेरे को बोला IIT Hyderabad के इतने कमेंट्स आ रहे थे, एंड यार ये काफ़ी अच्छी बात है क्योंकि IIT Hyderabad है ना one of the best IITs में से एक है। तो आज यार हम पूरा IIT Hyderabad को खोद डालेंगे, वीडियो काफ़ी अल्टीमेट होने वाला है, पूरा ज़रूर देखना। तो इससे पहले हम लोगों ने एक वीडियो और शूट करा है DTU versus IIT Delhi. Okay, तो थोड़ा फनी वे में शूट करने की कोशिश करी है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ज़रूर चेकआउट करना। अब चलते हैं वीडियो की तरफ।
So what's up everybody, this is Yash. और भाई आज एक बात करनी थी सबसे पहले तुम्हारे साथ। यार मुझे बहुत बहुत अच्छा लगता है जब तुम नीचे कमेंट्स करते हो और मेरे को बताते हो भैया ये वाला कॉलेज कवर करो, ये आईआईटी, ये एनआईटी। लेकिन भाई वो इतने सारे कॉलेजेस हो गए ना, मेरा भाई सिर खराब हो गया। मैंने सोचा भाई कुछ तो करना पड़ेगा सिचुएशन को रेक्टिफाई। तो यार मैंने कांटेक्ट किया अजय भाई को, tech skool चैनल है यार उनका, और मैंने उनसे हेल्प मांगी कि भैया मेरी मदद करो यार College Review बनाने में। तो यार आज आ गए हैं अजय भाई के साथ ये वीडियो, कोलैब वाली वीडियो लेके तुम्हारे लिए, और हम कर रहे होंगे IIT Hyderabad को रिव्यू। और यार ये वाली वीडियो हम IIT Hyderabad पे शुरू करते हैं। तो यार सबसे पहले IIT Hyderabad का College Review करने वाले हैं, ये तुम्हें पता है। कैंपस देख लो भाई, बहुत ज़बरदस्त कैंपस, फोटो देख के यार मज़ा आ जाता है, ऐसे लहरीली सी बिल्डिंग्स हैं इनकी,
अल्लाह माफ करे, बहुत मनहूस लग रहे हो, मत करो, रहने दो।
बहुत बढ़िया यार। स्टैट्स एंड रैंकिंग्स की बात करें तो यार इसकी N I R F 2019 rank है 8, बहुत बड़ी बात क्योंकि ये 2008 में ही एस्टैब्लिश हुआ और 12 साल में भाई 8th रैंक पे पहुंचना, हैट्स ऑफ भाई, ज़बरदस्त कॉलेज। 576 एकर्स का भाई इसका कैंपस एरिया है, बहुत बड़ा कैंपस एरिया, तो काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। कनेक्टिविटी की बात करें यार तो कनेक्टिविटी में बाय एयर देखें तो 66.2 किलोमीटर्स का डिस्टेंस है राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जो हैदराबाद का एयरपोर्ट है, और वहाँ से तुम्हें कैब मिल जाएगी यार, एक डेढ़ घंटे की जर्नी है एयरपोर्ट से, ठीक है, तो अपना मस्त पहुँचोगे। और यार हैदराबाद सिटी से तुम्हें आसानी से बसेस भी मिल सकती है, कांडी कंडी जो भी है यार, ठीक है। तो यहाँ पे IIT Hyderabad का परमानेंट कैंपस लोकेटेड है, तो यहाँ के लिए तुम्हें आसानी से बसेस वगैरह मिल जाती हैं।
तो अब आते हैं यार IIT Hyderabad के फ़ीस की तरफ। अगर फ़ीस की बात करें तो इंस्टीट्यूट फ़ीस, मतलब आपकी ट्यूशन फ़ीस, सारी फ़ीस मिला के, मेस फ़ीस, हॉस्टल फ़ीस सब मिला के 1,40,000 है पर सेमेस्टर। एंड अगर बात करते हैं मतलब डेढ़ लाख ही मान के चलो यार, तो अगर चार साल की आपकी बीटेक है तो वो अराउंड ट्वेल्व लाख रुपीज़ में कंप्लीट हो जाएगी। तो अब मोड ऑफ एडमिशन की बात करें तो आपको यार इंडिया का one of the toughest exam, India का यार पूरे वर्ल्ड में भी काफ़ी टफेस्ट एग्ज़ाम माना जाता है, वो क्लियर करना पड़ेगा, जो कि है जे डबल ई एडवांस, मतलब JEE advance. Okay, and JEE advance clear करने से पहले मेंस क्लियर करना पड़ेगा, उससे पहले ट्वेल्थ करनी पड़ेगी। तो
बेटा तुमसे ना हो पाएगा।
पहुंचना वहाँ पे मुश्किल है लेकिन नामुमकिन नहीं है। एंड एक बार अगर आप लोग जेई एडवांस का पढ़ाव क्लियर कर लेते हो, उसके बाद आती है जोसा काउंसलिंग। जोसा काउंसलिंग में आप लोगों को अपनी चॉइसेस वगैरह भरनी पड़ती है, तो अगर आपका रैंक काफ़ी अच्छा है देन आप लोगों को iit hyderabad मिल जाएगा।
तो यार अब बात कर लेते हैं स्ट्रीम्स ऑफर्ड, सीट मैट्रिक्स और कट ऑफ की। तो यार आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, chemical engineering, civil, computer science, electrical engineering, physics, engineering science, material sciences and metallurgical, mathematics and computing और मैकेनिकल। सबसे पहले आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस देख लेते हैं तो 478 पे खुली और 657 पे बंद। कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग 203 रैंक पे खुल के 616 पे बंद। भाई लेवल देखो तुम सी एस का iit hyderabad की। इसके अलावा यार केमिकल इंजीनियरिंग 3400 पे लगभग खुली थी। इंजीनियरिंग फिजिक्स जो है 4200 तक चली जाती है। मेटलर्जिकल इंजीनियरिंग लगभग 7000 तक चली जाती है। मैथमेटिक्स एंड कंप्यूटिंग 694 तक जाती है और मैकेनिकल इंजीनियरिंग 3600 तक जाती है। यहाँ पे सीट्स यार थोड़ी सी कम है यहाँ पे, ठीक है, तो इसकी वजह से काफ़ी सही रहता है यार, बैच साइज काफ़ी ज़्यादा छोटे हैं यहाँ पे इस वक्त।
तो अब आते हैं स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ की तरफ। अब यार आईआईटी है तो किसी चीज़ की कमी रखते नहीं है आईआईटी वाले, वैसे हर चीज़ आपको यार ऑन पॉइंट मिलती है, परफेक्ट मिलती है। तो यहाँ पे जैसे आप लोगों की स्क्रीन पे आ रहा है यार, सारे स्पोर्ट्स मिल जाएंगे आप लोगों को। उसमें से हैं कुछ क्रिकेट, फुटबॉल ग्राउंड, मतलब यार कमाल के सारे स्पोर्ट्स आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे। साथ ही साथ जो मेरे को बेस्ट पार्ट लगा वो क्या था यार, इनका खुद का वाटर स्पोर्ट्स भी है, तो काफ़ी अच्छी बात है यार ये भी। एंड साथ ही साथ यार इंडोर स्पोर्ट्स भी ऑलमोस्ट सारे अवेलेबल हैं। तो स्पोर्ट्स फैसिलिटीज़ की बात करें तो अच्छी है।
अब बात कर लेते हैं भाई iit hyderabad की प्लेसमेंट्स की। 88.89% भाई सी एस के बच्चे iit hyderabad से प्लेस हुए। 17 ऑफर्स आए हैं भाई, माइक्रोसॉफ्ट से 3-4 आते हैं हर कॉलेज में, यहाँ पे 17 ऑफर्स आए हैं। CSE branch got the highest CTC of 47 lakhs और एवरेज था भाई 26.64 लैक्स, 26.64 लैक्स करेक्ट।
मज़ा आया।
इतना ज़्यादा भाई पता नहीं कैसे, लेकिन इनकी टीएनपी वेबसाइट पे लिखा था। बहुत ज़बरदस्त है भाई, साढ़े छब्बीस लाख लगभग सी सी टी सी जा रहा है इनका एवरेज सी एस का। ओवरऑल एवरेज सी टी सी 20 लाख का भाई, इतना कॉलेजेस का, अच्छे अच्छे कॉलेजेस का कंप्यूटर साइंस का जाता है, इनका वैसे ही जा रहा है भाई overall average. Good number of students from UG, PG and MSc, इन्होंने हायर एजुकेशन के लिए ऑप्ट किया है इंडिया में भी और बाहर भी। मेजर रिक्रूटर्स देखें तो यार Adobe Systems, Amazon, AMD Bangalore, Bank of America, Benz, Bharat Petroleum, Coordination, Goldman Sachs, Microsoft and the list goes on and on भाई, बहुत बहुत ज़बरदस्त प्लेसमेंट्स।
अब यार प्लेसमेंट सुन के आप लोगों को मज़ा तो बिल्कुल आ गया होगा। प्लेसमेंट्स जैसे कि बताया यार यश ने, बहुत अल्टीमेट प्लेसमेंट्स हैं यार। 26.64 लाख रुपीस पर एनम एवरेज पैकेज, 17 प्लेसमेंट्स माइक्रोसॉफ्ट में, नेक्स्ट लेवल चीज़ है। एंड प्लेसमेंट्स को एक चीज़ और सपोर्ट करती है, वो है यार फैकल्टी। किसी कॉलेज की फैकल्टीज़ अच्छी होती है तो काफ़ी अच्छा प्लेसमेंट्स वगैरह जाता है, तो इसीलिए बात करते हैं फैकल्टीज़ की। तो iit hyderabad में आप लोगों को यार एक्सेलेंट लैब फैसिलिटीज़ देखने को मिल जाती है, साथ में यार permanent lab attendance to ensure discipline. Okay, साथ ही साथ यार हर प्रोफेसर का अपना स्टाइल है टीच करने का, एंड प्रोफेसर्स काफ़ी ज़्यादा एजुकेटेड हैं। एंड मतलब एट द एंड मैं ये बोलना चाहूँगा जो प्रोफेसर्स हैं वहाँ के वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। अब iit hyderabad को बने हुए ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है, तो यार आप लोगों को यहाँ पे जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो काफ़ी अल्टीमेट देखने को मिलता है। साथ ही साथ यार जो हॉस्टल्स हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा मॉडर्न वे में बना रखे हैं। अब यार जैसे आप ओल्ड आई आई टीज़ देख लोगे या फिर कोई ओल्ड कॉलेज देख लोगे तो वहाँ पे क्या सीन रहता है यार, हॉस्टल में गंद मचा रहता है बिल्कुल, दीवारों से सफ़ेदी झड़ रही होती है, मतलब ऐसा सीन होता है। तो आईआईटी के हॉस्टल्स काफ़ी अच्छे हैं। अब हॉस्टल की बात करें तो 12 हॉस्टल्स आप लोगों को देखने को मिल जाते हैं, जिसमें यार 9 हॉस्टल बॉयज़ के लिए हैं, 3 हॉस्टल गर्ल्स के लिए हैं। अब हॉस्टल के कुछ फीचर्स की बात करें तो यार हाईली वेंटिलेटेड है, वेल लिट रूम्स आपको देखने को मिल जाते हैं। साथ ही साथ यार एक पॉइंट जो मेरे को काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा वो यार हॉस्टल रूम्स में इनबिल्ट कूलिंग सिस्टम है। तो मतलब यार ये सही बताऊँ जन्नत वाली चीज़ है। अब जैसे काफ़ी सारे कॉलेज में अभी भी यार आप लोगों को पंखों के नीचे रहना पड़ता है, तो उसके अकॉर्डिंग ये मतलब बेस्ट पॉइंट लगा यार मेरे को। अब हॉस्टल रूम्स के अलावा यार काफ़ी ज़्यादा और भी रूम्स मिल जाते हैं, जैसे कॉमन रूम मिल गया आप लोगों को, एंड हॉस्टल रूम में ही स्टडी टेबल, वाईफाई वगैरह बिल्कुल अल्टीमेट है। तो एक और पॉइंट अगर मैं iit hyderabad का आप लोगों को बताऊं तो यार वहाँ पे मतलब क्या सीन है, हर स्टूडेंट को सिंगल रूम्स मिल रखे हैं। ओके, तो इसको पॉजिटिव भी बोल सकते हैं, इसको एक नेगेटिव भी बोल सकते हैं, लेकिन यार पॉजिटिव है, ठीक है, आप लोगों की प्राइवेसी मेंटेन रहती है। ओके, साथ ही साथ यार मतलब रूम्स है ना काफ़ी अल्टीमेट बना रखे हैं, लैन केबल वगैरह अच्छा बिल्कुल वाईफाई वगैरह सब आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो एट द एंड मतलब बेस्ट है काफ़ी ज़्यादा।
तो यार अब बात करते हैं हॉस्टल मेस की। बहुत अच्छा खाना है यार iit hyderabad का, सब कुछ अच्छा अच्छा हो रहा है यार यहाँ पे। पूरा कंप्लीट मील मिलेगा तुम्हारी, जो एक बैलेंस डाइट होती है, ठीक है, सारी चीज़ें मिलेंगी तुम्हें। इसके अलावा फूड एकदम फ्रेश होता है, एक्सेलेंट क्वालिटी फूड है। Food and snacks are readily available for students, canteens वगैरह है मस्त कैंपस के अंदर, तो कोई यार दिक्कत विक्कत नहीं होने वाली खाने पीने की, एकदम खुशी से जियोगे भाई तुम।
अब यार ऑब्वियस सी बात है आईआईटी है तो फैसिलिटीज़ भी अच्छी ही होंगी। तो कुछ फैसिलिटीज़ मैं आप लोगों को बताता हूँ, आप लोग बोलोगे यार कितनी तारीफ़ करोगे कॉलेज की, भाई है अच्छी चीज़ें इसलिए बता रहे हैं यार। तो IIT Hyderabad has a recreational centre here, student can refresh their minds and enjoy their leisure time. Okay, अब बात करते हैं अगले पॉइंट की। तो it has also a small pantry area where student can store their eatables. तो ये पॉइंट यार काफ़ी अच्छा है। ओके, जैसे आप लोग यार अपने घर से आओगे, मिठाई विठाई लेकर आओगे तो अपनी सब कुछ मतलब संभाल संभाल के आप लोग रख सकते हो अच्छे से।
अब अगर आप लोगों का इंटरेस्ट था, आप लोगों का पैशन था नृत्य करने का, इलेवन ट्वेल्थ के बाद आप लोग IIT Hyderabad आते हो तो एक फैसिलिटी है, exceptional dance room is also available where student can hone their dancing moves. तो मस्त आप बिल्कुल माइकल जैक्सन बन सकते हो और टिकटॉक पे वीडियोस भी अपलोड कर सकते हो। अब नेक्स्ट चीज़ बताऊँ तो यार लाइब्रेरी, ठीक है, लाइब्रेरी जान होती है किसी कॉलेज की, तो लाइब्रेरी यार twenty four into seven open रहती है। साथ ही साथ कुछ और फैसिलिटीज़ की बात करें तो vending machine, tight security, elevators, cafeteria, medical dispensary, ambulance, TV rooms, तो हर कुछ बढ़िया है भाई। अब यार कॉलेज में खाली है ना पढ़ाई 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 नहीं होती, तो हर कॉलेज की जान होती है और उसका फेस्ट, सब लोगों का मूड बिल्कुल चेंज हो जाता है। मतलब कहाँ पहले पढ़ाई वाला मूड रहता है, जैसे ही फेस्ट आते हैं तो, तो फिर यार हर किसी को बिल्कुल मज़ा आ जाता है। अब यार कल्चरल फेस्ट की बात करें तो elan & nvision है फेस्ट का नाम, and it's one of the best techno cultural fest in India. अब यार काफ़ी सारे इवेंट्स और भी होते हैं, workshops, hackathons, fun filled games and काफ़ी सारे शोज़ भी होते हैं। तो यार ये जो मोमेंट होता है ना, ये आपको यार ज़िंदगी भर याद रहने वाला है।
तो यार अब बात कर लेते हैं फाइनल वर्डिक्ट की। कॉलेज तुमने देख लिया कितना मस्त है। तो यार देखो ये लिखा है IIT Hyderabad is one of the best college in India, ठीक है, agreed. It has great infrastructure, study environment, unmatched packages, excellent professors and an excellent management system. सब कुछ काफ़ी सही होने वाला है। तो यार ये मतलब बिल्कुल सपना पूरे होने जैसा है अगर तुम्हारा IIT Hyderabad में एडमिशन होता है। एक चीज़ ये पॉइंट आउट करना चाहूँगा यार कि अगर तुम्हें चाहिए एक बढ़िया सी सिटी लाइफ की मॉल्स, रेस्टोरेंट वो सब और तुम चिल मार रहे हो, तो वो वाली चीज़ नहीं है यार, क्योंकि इसका परमानेंट कैंपस सिटी से थोड़ा दूर है, तो उतने सारे ऑप्शंस तुम लोगों को नहीं मिलते हैं। तो वो वाली चीज़ एक कह सकते हैं छोटा सा नेगेटिव पॉइंट है। लेकिन यार जो ये चार साल के बाद वाला जो तुम्हें दुनिया का एक्सपीरियंस ऑफर करता है वो यार बहुत सही चीज़ है। Success awaits you after joining this college.
तो यार मेरे को भी ये कोलैबोरेशन करके बहुत ज़्यादा मज़ा आया एंड यार एक वीडियो मैंने अपने चैनल पे भी पोस्ट करा, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और कोलैबोरेशंस देखना चाहते हो तो कमेंट में ज़रूर बताना यार, और भी कोलैबोरेशंस आ जाएंगे। एंड यार यश भाई के चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। जो एक चीज़ यार यश भाई के चैनल के बारे में मेरे को काफ़ी अच्छी लगती है ना, वो है भाई क्वालिटी। चाहे कंटेंट क्वालिटी हो, चाहे वीडियो क्वालिटी हो, मतलब किसी चीज़ में कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होता। तो इसीलिए भाई चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। एंड यार चैनल ये काफ़ी बड़ा होने वाला है, तो मस्ट सब्सक्राइब द चैनल। और टाइम लगेगा तो यार मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो आई होप यार आप लोगों को ये वाला वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया दोनों के चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और शेयर ज़रूर कर देना। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय।